हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप shopsy एप्लीकेशन में किए हुए ऑर्डर को कैसे आप कैंसिल कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं। सबसे पहले आपको shopsy एप्लीकेशन अपने मोबाइल में देखना है और इस एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। ये रहा मेरा shopsy एप्लीकेशन, इसको हम ओपन करेंगे। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख रहे हैं कि आप होम एप्लीकेशन में रहिएगा, होम पेज में। उसके बाद नीचे कैटेगरी का ऑप्शन है, उसके बाद नोटिफिकेशन का ऑप्शन है, उसके बाद यहाँ पे अकाउंट का ऑप्शन है। ये जो अकाउंट वाला ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक कर लेना है। जिस दोस्तों आप अकाउंट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, ऊपर में ऑप्शन है my account का, और यहाँ पे आपका नाम शो होगा, उसके बाद नीचे मोबाइल नंबर शो होगा, उसके बाद नीचे वाला ऑप्शन देखिएगा ध्यान से, ऑर्डर्स लिखा हुआ है, इसमें आपको क्लिक करना है। जिस दोस्तों आप ऑर्डर्स वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो आप आ जाइएगा my order वाले ऑप्शन में। अब यहाँ पे बहुत सारे ऑर्डर आपने जो किया है वो दिखाई देगा। तो जिस भी ऑर्डर को आपको कैंसिल करना है, यहाँ पे फॉर एग्जांपल मुझे ये वाला order cancel करना है तो इसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिएगा। जिस दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे आपने कहा कितना अमाउंट है इस प्रोडक्ट का, जो भी आपने ऑर्डर किया है उसका नाम वगैरह शो होगा। उसका नीचे आपने कब ऑर्डर किया था वो शो होगा, आपका जो डिलीवर कब आने वाला है वो होगा। अब यहाँ पे आप चाहते हैं इस ऑर्डर को कैंसिल करना तो नीचे आइएगा और नीचे आने के बाद यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि एक ऑप्शन है लिखा हुआ कैंसिल का, तो यहाँ पे कैंसिल वाले ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जिस दोस्तों आप कैंसिल वाले ऑप्शन में क्लिक करिएगा, अब यहाँ पे आपसे बोलेगा कि don't do not cancel या फिर कैंसिल ऑर्डर। तो यहाँ पे जो cancel order का ऑप्शन है इसमें आपको क्लिक करना है। जिस दोस्तों आप क्लिक करिएगा, अब यहाँ पे आपको बोलेगा कि आप क्यों इसको कैंसिल करना चाहते हैं, एक रीज़न दीजिए। तो यहाँ पे कोई भी एक रीज़न आप दे दीजिएगा, यहाँ पे my reason are not listed. उसके बाद आपको यहाँ पे कमेंट करना है कि आप क्यों इसको कैंसिल करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आ, मोर प्रोडक्ट मोर प्रोडक्ट लिख करके यहाँ पे उसके बाद नीचे सबमिट रिक्वेस्ट का ऑप्शन है, इसमें आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे लिख करके आ गया कि कैंसिलेशन कंफर्म, यहाँ कि आप, आपका प्रोडक्ट जो है वो कैंसिल हो गया। दोस्तों इस तरीके से आप ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।